हेलो एवरीवन, हैप्पी महाशिवरात्रि। कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और मैं यहाँ पर तैयार हो गई हूँ और नहीं भी हुई हूँ, ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि आधा चीज़ कर ली हूँ, आधा चीज़ अभी बाकी है। तो मैं सोची कि पहले पैर में आलता लगा लेती हूँ, उसके बाद फिर जो भी बाकी है अभी वो बाद में करूँगी। तो यहाँ पर वही मैं पहले पैर में आलता लगा रही हूँ। और मेरा आज फास्ट है, शिवरात का व्रत मैं रखी हूँ, तो मैं तो खाना पीना खाऊंगी नहीं, लेकिन दोनों बच्चों और हस्बैंड को खाना खिला दी थी, क्योंकि हस्बैंड भी आज ऑफिस नहीं गए थे, मुझे कहीं जाना है शिव चर्चा में, तो वही वो बोले थे कि मैं नहीं जाता हूँ क्योंकि तुमको छोड़ने भी जाना होगा और फिर बच्चों को भी देखना होगा घर में, तो इसीलिए वो आज छुट्टी ले लिए थे ऑफिस से। जब आलता लगा ली पैरों में तो अभी इयरिंग्स पहन लूँगी और मैं साड़ी के मैचिंग इयरिंग्स ही पहनूंगी और ज़्यादा कुछ अब करना है नहीं। बाल मेरा ठीक ठाक ही है, मैं बनाई थी बाल तो ठीक ही है। और मैं रेगुलर जो क्रीम अप्लाई करती हूँ अपने फेस पर वही मैं आज भी लगाई हूँ, और लिपस्टिक, बिंदी और कुछ भी मैं मेकअप नहीं की हूँ। तो मैं कैसी लग रही हूँ आप लोग बताइएगा। और मुझे लगता है पूजा पाठ या शिव चर्चा में ज़्यादा मेकअप करने की ज़रूरत नहीं, सिंपल ही अच्छे लगते हैं। तो मैं कुछ भी मेकअप नहीं की हूँ, एक लिपस्टिक लगाई हूँ और रेगुलर जो क्रीम लगाती हूँ वो लगा ली। फिर मैं हस्बैंड को बोली कि आप भी रेडी हो जाइए, क्योंकि वो खाना खाकर यहाँ पर लेट गए थे कि तुम पहले रेडी हो जाओ फिर मैं होऊंगा, क्योंकि जेंट्स लोगों को रेडी होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो अभी हस्बैंड रेडी हो रहे हैं तो मैं तब तक अपने साड़ी को जो प्रेस की थी तो प्रेस को हटा दी। थोड़ा सा ये रजाई वगैरह फैला हुआ था तो मैं सोची इसको भी ठीक कर देती हूँ, क्योंकि अभी तो बेड पर कोई लेटने वाला है नहीं। और मयंक भी अभी टीवी देख रहा है और मैं रेडी हो गई हूँ और बेड का पिल्लो कवर वगैरह आने के बाद लगाऊंगी। और देखिए हस्बैंड भी इस तरह से रेडी हो गए, मैं भी रेडी हो गई, तो हम लोग निकल गए और मार्केट में पहुंच गए। और बाइक से ही जा रहे हैं क्योंकि दोनों बच्चे जा नहीं रहे हैं साथ में। और यहाँ पर हम लोग फ्रूट ले लेंगे महादेव को चढ़ाने के लिए, तो वही हम लोग फ्रूट लेकर और फिर निकल गए यहाँ से। तो मार्केट से होते हुए देखिए इस रास्ते पर आ गए और इस रास्ते पर दोनों तरफ हरियाली ही हरियाली है, बहुत अच्छा लग रहा था। और फिर हम लोग गांव में आ गए, क्योंकि जिनके घर जा रहे हैं उनका घर शहर से थोड़ा सा हटकर गांव में है, पंद्रह बीस मिनट के रास्ता है मेरे घर से लगता है आने में उनके घर। तो यहाँ पर देखिए हम लोग पहुँच गए हैं और मेरे हस्बैंड भी अभी पाँच दस मिनट बैठेंगे, उसके बाद वो चले जाएंगे, क्योंकि मयंक घर में है तो अकेले दोनों बच्चों को छोड़कर आना अच्छा नहीं लगता है।
तो हस्बैंड बोले कि मैं चला जाता हूँ और मैं इधर ही रुक गई अभी। तो मैं फिर अभी तो पूजा पाठ हो जाएगा तभी मैं जाऊँगी। और देखिए कुछ देर बाद पूजा यहाँ पर स्टार्ट हो गया। तो ये दीदी जो मुझ मेरे साथ आप लोगों को शिव चर्चा में जाते हुए दिखती होंगी, वही उन्हीं के घर में पूजा था। और इस तरह से महादेव का मंडप सजाया हुआ था, बनाया गया था। और यहाँ पर पूजा हो गया तो फिर रुद्र अभिषेक होने लगा। और अभी देखिए रुद्र अभिषेक भी हो गया। तो इधर बहुत बड़ा इनके घर के आगे इस तरह से है खाली जगह। तो एक तरफ 24 घंटा हवन होते रहता है और एक तरफ यहाँ पर हरा भोला हरा भोला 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 हरा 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 शिव हरा शिव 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 हरा हरा के संकीर्तन यहाँ पर 24 घंटा होते रहता है। और फिर देखिए यहाँ पर अभी आरती हो रहा है, आरती हो जाएगा तो फिर मैं घर चली जाऊंगी। हस्बैंड को फ़ोन कर दी हूँ कि अब आ जाइए, पूजा ख़त्म होने वाला है। तो वो आ गए थे और फिर हम लोग घर आ गए। और मैं हस्बैंड को जैकेट लाने के लिए बोलना भूल गई थी फ़ोन पर, लेकिन फिर भी हस्बैंड को लगा कि शाम हो गया तो जैकेट लेकर जाता हूँ। और वो जैकेट कैसे तो लेकर आ गए थे, नहीं तो रास्ते में बहुत ही ठंड लग रहा था मुझे। और सात बज गया था रात का। और फिर मैं आई तो गैस स्लैब साफ़ करके अपने लिए और हस्बैंड के लिए चाय बना दी और बच्चों के लिए अभी दूध रखी हूँ। गैस स्लैब इसलिए साफ़ की क्योंकि दोपहर में खाना इसी पर बनाई थी तो उस पर का चाय व्रत में नहीं पिया जाता है। तो पहले मैं आते ही गैस स्लैब साफ़ की और चाय पी ली। और अब यहाँ पर जा रही हूँ मंदिर, क्योंकि आज मंदिर में यहाँ पर महादेव के बारात निकलता है तो सब लोग जा रहा था। तो मैं बोली आप लोग हो क्या, मैं नहीं जाती हूँ। तो हस्बैंड और बच्चे बोले नहीं तुम भी चलो। तो वही मैं यहाँ पर जाने लगी और बड़ा बेटा बोला कि मम्मी जैकेट अच्छा नहीं लग रहा है, स्वेटर डाल लो। तो वही मैं स्वेटर डाल ली। और यहाँ पर मयंक कुछ कर रहा था तो उसी को देखकर मैं और मेरे हस्बैंड हंस रहे थे। वो कुछ ना कुछ करते रहता है जिससे देखकर हम लोग हंसते रहते हैं आपस में। उसका तबीयत ठीक रहता है तो उसका नौटंकी जारी रहता है। और फिर देखिए हम लोग चल दिए और पूरा रास्ता इस तरह से सजा हुआ था, बहुत ही खूबसूरत लग रहा था, बेहद खूबसूरत। क्या ही बताएं आप लोगों को कि कितना खूबसूरत लग रहा था। देखने से लग रहा था कि जैसे मेरे महादेव के बारात सच में जा रहा है, हम लोग सच में बाराती तरफ से जा रहे हैं। और देखिए इस तरह से हम लोग मंदिर के पास पहुंच गए। और यहाँ बहुत बड़ा मंदिर के पास तालाब है, तो तालाब के किनारे भी देखिए इस तरह से बहुत ही सुंदर सजावट किया हुआ था। चारों तरफ दिया जल रहा था। मैं तो थोड़ा लेट से आई थी तो कुछ कुछ दिया बुझ गया था, लेकिन कुछ जल रहा था। इतना सुंदर लग रहा था, अद्भुत नज़ारा लग रहा था। और देखिए यहाँ पर मंदिर के पास, और मंदिर भी बहुत खूबसूरत सजाया गया था। और यह है मंदिर के बरामदा, तो बरामदा में मैं आ गई। अब चलिए आप लोगों को मैं अपने महादेव से मिलवाती हूँ। देखिए महादेव शिवलिंग के ऊपर इस तरह से सजाया गया है और यहाँ पर मेरे महादेव सज धज कर दूल्हे बनकर बैठे हुए कितने सुंदर लग रहे हैं। तो आप लोग भी प्रणाम कर लीजिए महादेव को और आशीर्वाद ले लीजिए और बारात में शामिल हो जाइए, क्योंकि आज मेरे महादेव का बारात है। और मंदिर से बाहर मैं आ गई और मंदिर के चारों तरफ बहुत बड़ा बरामदा है, तो सब लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं। और अभी तो थोड़ा आप लोगों को खाली दिख रहा होगा, लेकिन जब यहाँ से बारात निकलती है उस टाइम तो पैर रखने के भी जगह नहीं होता, इस मंदिर में इतनी भीड़ होती है। और अभी भी देखिए यहाँ से बारात चली गई, फिर भी कितना भीड़ है, मैं आपको दिखाती हूँ। अभी पंडाल में कितना लोग हैं। मैं मंदिर से ही वीडियो शूट कर ली थी। देखिए एकदम पूरा लग रहा है जैसे सारा शहर के लोग इकट्ठा हो गया है और बाहर के लोग भी इतना ज़्यादा लोग हैं। और फिर पंडाल भी कुछ इस तरह से सजाया हुआ है, मैं अभी आपको दिखाती हूँ। देखिए बहुत सब कुछ इस तरह से सजाया हुआ था ना कि लग रहा था कि स्वर्ग आ गया है, हमारे महादेव के कैलाशी धरती पर आ गया, ऐसा लग रहा था। और यह जो रास्ता है, यह रोड से मंदिर तक का है, उसको भी बेहद खूबसूरत तरीके से सजाया गया था। देखिए यहाँ से मंदिर का जाने का रास्ता है और फिर हम लोग मंदिर से बाहर आ गए और जा रहे हैं अभी जहाँ पर बारात गई है जिधर उधर के रास्ते हम लोग जा रहे हैं। तो देखिए बीच बीच में इस तरह से लोग डांस भी करते जा रहे थे। आखिर डांस क्यों ना करें, हमारे महादेव की बारात जो है तो बारात में तो डांस करना बनता है, वो भी देवों के देव महादेव की बारात में हम लोग शामिल हुए हैं। और फिर यहाँ पर देखिए महादेव के बारात में घोड़ा भी था और हाथी भी था, बहुत सारा मतलब लोग भी थे, हाथी घोड़ा सब कुछ था। लेकिन हम लोग यहाँ तक ही महादेव के बारात देख पाए क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था, रात के दस बज गया था। तो हम लोग अभी यहीं से वापस चले जाएंगे क्योंकि आज तो रात भर पूरा शहर में बारात घूमता है, तो हम लोग उतना नहीं घूम सकते ना, ठंडा भी हल्का हल्का है और बच्चे भी साथ में हैं तो कहीं।
और मयंक का पहले से भी तबीयत ख़राब है तो इसीलिए हम लोग फिर वहाँ से घर आ गए। और घर आते ही फिर वही काम, रोटी बनाना है, क्योंकि मैं सब्ज़ी दोपहर में ही बना ली थी। मुझे पता था कि आज रात में लेट होने वाला है, तो मैं सब्ज़ी दोपहर में थोड़ा ज़्यादा बना ली थी कि रात में भी हो जाएगा। तो अभी मैं दूध गर्म होने के लिए रख दी हूँ, थोड़ा सा पीने के लिए, खाना खाने के बाद सबके लिए। और आटा गूँथ ली, अभी रोटी बनाऊँगी। तो फिर मैं आप लोगों से मिलती हूँ नेक्स्ट blog में, क्योंकि blog ज़्यादा ही लंबा हो जा रहा है आजकल मेरा, दस मिनट से ज़्यादा ही बड़ा blog हो जा रहा है। आप लोग तो उतना बड़ा blog देखते नहीं, तो फिर बाय बाय।